दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है संतन और आप देख रहे हैं SV smart tech YouTube channel. दोस्तों महाराष्ट्र सरकार के द्वारा एक पास जारी किया गया है जिससे ये कंफर्मेशन किया जा सकता है कि आप डबल वैक्सीनेटेड हैं या नहीं। तो अगर डबल वैक्सीनेटेड रहते हैं तभी वो पास आप जनरेट कर सकते हैं। तो वो पास को कैसे जनरेट करना है वो मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ, तो वीडियो को एंड तक देखते रहिए। तो क्रोम ब्राउज़र में जाना है। क्रोम ब्राउज़र में जाने के बाद आपको सर्च कर लेना है guys e pass M S D dot M A H A I T dot O R G. देख सकते हैं यहाँ पर ये वेबसाइट है। इस वेबसाइट का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया हूँ और इस वेबसाइट पे चले जाना है। जाने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं चार ऑप्शन आएगा। फर्स्ट ऑप्शन में दिख रहा है रजिस्ट्रेशन फॉर इस्टेब्लिशमेंट, उसके बाद एस्टेब्लिशमेंट लॉगिन, उसके बाद थर्ड ऑप्शन है universal pass for double vaccinated citizen. तो आपको थर्ड वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर वो मोबाइल नंबर फिल करना है गाइस जो कि आप वैक्सीन लेते समय दिए थे, और वो मोबाइल नंबर यहाँ पर फिल कर लीजिए। तो चलिए हम अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर फिल कर लेते हैं। तो देख सकते हैं मोबाइल नंबर फिल कर लिए हैं। उसके बाद सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे। सेंड ओटीपी पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो इस मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा। तो चलिए यहाँ पर सेंड ओटीपी पर क्लिक कर लेते हैं। देख सकते हैं ओटीपी आ चुका है मेरे मोबाइल नंबर पे। अब ओटीपी को हम यहाँ पर फिल करेंगे। ओटीपी फिल कर चुके हैं। ओटीपी फिल करने के बाद सबमिट का ऑप्शन पर हम क्लिक करेंगे। सबमिट पर जैसे ही क्लिक करते हैं गाइस तो यहाँ पर देखिए जितने लोगों ने इस नंबर से वैक्सीन, इस नंबर को रजिस्टर करवा के वैक्सीन लिए हैं उनका नाम यहाँ पर दिख जाता है। और जि, जिनका भी आपको जनरेट करवाना है पास, तो यहाँ पर देखिए जनरेट पास पर क्लिक करना है। देखिए जिनके नाम से जनरेट करवाना है जनरेट पास पर क्लिक कर लीजिए। तो देख सकते हैं मेरा नाम संतन कुमार है। तो देखिए यहाँ पर जनरेट पास पर क्लिक करेंगे संतन कुमार के सामने। इस पर क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ पर देखिए इस प्रकार का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। अब यहाँ पर स्क्रॉल करके नीचे आना है। नीचे आने के बाद गाइज यहाँ पर देखेंगे तो अपलोड फ़ोटो का ऑप्शन दिख रहा है। यहाँ पर एक पासपोर्ट साइज फ़ोटो अपलोड करना है। तो चलिए फ़ोटो को अपलोड करते हैं। यहाँ पर अपलोड फ़ोटो पर क्लिक करके तो यहाँ पर देख सकते हैं गाइज फ़ोटो अपलोड कर लिए हैं। फ़ोटो अपलोड करने के बाद नीचे में एक कंफर्मेशन टिक मार्क का ऑप्शन यहाँ पर दिखेगा, टिक मार्क कर लेना है। और नीचे में अप्लाई का ऑप्शन दिखेगा, अप्लाई पर क्लिक करना है। अप्लाई पर जैसे ही क्लिक करते हैं गाइज तो यहाँ पर देख सकते हैं थोड़ा समय प्रोसेसिंग में लगेगा। तो देख सकते हैं कुछ समय वेट करने के बाद इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर लिख रहा है universal pass will be sent to your to you in twenty four hours on S M S. Guys अगर आपका पास रेडी हो जाता है, बन जाता है, तो आपको 24 आवर में आपके मोबाइल नंबर पे एसएमएस आ जाएगा। अब यहाँ पर ओके पर क्लिक कर लेते हैं। ये तो मैक्सिमम टाइम है 24 आवर का। अब फिर से हम चले जाते हैं सेम प्रोसेस के ज़रिए हम वहीं पर चले जाते हैं और जाके देख लेते हैं कि मेरा पास जनरेट हुआ या नहीं। तो देख सकते हैं आ चुके हैं। अब यहाँ पर देख सकते हैं गाइज, देखिए मेरे नाम के पहले बाद यहाँ पर व्यू पास का ऑप्शन आ रहा है। व्यू पास पर आप क्लिक करेंगे। व्यू पास पर जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर फेचिंग पास प्लीज़ वेट यहाँ पर लिख रहा है। अब देखिए मेरा पास यहाँ पे बन जाता है या नहीं, वो यहाँ पर देखिए गाइज मेरा पास बनकर रेडी हो चुका है। और यहाँ पर देख सकते हैं गाइज क्यूआर कोड भी यहाँ पर दिख रहा है, व्यू इन्फॉर्मेशन यहाँ पर देख सकते हैं, वेरीफाई का भी ऑप्शन है। और यहाँ पर देखिए गाइज ये है पास, और नीचे में डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है, डाउनलोड पर हम क्लिक करेंगे। डाउनलोड पर जैसे ही क्लिक करते हैं गाइज तो यहाँ पर देखिए प्रिपेयरिंग लिख रहा है और कुछ समय वेट करने के बाद यह मेरा जो पास है वो डाउनलोड हो जाएगा। और यहाँ पर देखिए लेवल थ्री यहाँ पर है और यहाँ पर वैक्सीनेटेड लिख रहा है इस पास में, और बेनिफिशरी आईडी भी है, डोज फर्स्ट डोज डेट है, सेकेंड डोज डेट है। और इस पास के ज़रिए आप महाराष्ट्र में कहीं भी ट्रेवल कर सकते हैं। आप इस ये पास को दिखाएंगे तभी आपको ट्रेवल करने दिया जाएगा, क्योंकि ये पास ये कंफर्मेशन के लिए है कि आप वैक्सीनेटेड हैं या नहीं, सिर्फ इसके लिए है। और जैसे ही कंफर्म हो जाएंगे कि आप वैक्सीन ले चुके हैं तब आपको ट्रेवल करने दिया जाएगा। तो गाइज मैं आप सभी को बता दिया कि किस प्रकार से पास को बनवा सकते हैं, काफ़ी आसानी से बनवा सकते हैं। आ, ऐसा नहीं है ये महाराष्ट्र सरकार के द्वारा चलाया गया, ये महाराष्ट्र सरकार महाराष्ट्र में सिर्फ वैलिड है, लेकिन आप कोई भी स्टेट से हैं तो ये पास को बनवा सकते हैं। अगर हो सके तो अगर कभी महाराष्ट्र जाने की ज़रूरत होगा तो ये पास लेकर आप जा सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.